उज्जैन में मंगलवार को सहजयोग प्रणेता निर्मला देवी के 101वें शताब्दी वर्ष पर आयोजन हुआ। कालिदास अकादमी के संकुल हॉल में योग धारा की ओर से ये आयोजन आयोजित किया गया, जिसमें विदेशी सहज योगी कलाकारों ने भारतीय गायन, वादन व नृत्य पर अपनी प्रस्तुतियाँ दी। देखिए ये रिपोर्ट।
उज्जैन कालिदास अकादमी परिसर स्थित संकुल हॉल में मंगलवार शाम विदेश से आए सहजयोगी कलाकारों के द्वारा भारत के सहयोगी कलाकारों के साथ भारतीय गायन, वादन और नृत्य की प्रस्तुतियाँ दी गई। इन प्रस्तुतियों के माध्यम से कलाकारों ने उपस्थित लोगों को सहज योग ध्यान पद्धति से अवगत करवाया।
जैसा कि आप देख रहे हैं, योगधारा का कार्यक्रम आज हमारे उज्जैन में है और जहां पर हमारे विदेशी कलाकार भाई बहन भारतीय कलाकारों के साथ आज आपके सामने भजन, नृत्य और कव्वाली की प्रस्तुति कर रहे हैं। यह योगधारा टीम जिसमें आप विदेशी भाई बहन देख रहे हैं, परम पूज्य माता जी श्री निर्मला देवी की कृपा से जो देश विदेश जाकर जिन्होंने अमन का, प्रेम का और शांति का संदेश दिया, वही भारतीय संस्कृति, भारतीय संगीत, भारतीय नृत्य क्या है उनको सिखाया और आज विदेशी भाई बहन उसी कारण यहाँ पर आए हैं। इस कार्यक्रम के द्वारा हम लोगों को ध्यान धारणा सिखाना चाहते हैं। सहज योग, सह माने साथ में, ज में जन्मा हुआ, आपके साथ जो शक्ति जन्मी हुई है उसको सहज योग कहते हैं। श्री माता जी इसकी फाउंडर हैं, जिन्होंने 21 मार्च 1923 में इसकी शुरुआत करी, छिंदवाड़ा में उनका जन्म हुआ। ये विदेशी भाई बहन ये अपने पैसों से यहाँ स्वयं आए हैं। सिर्फ और सिर्फ उनका मकसद यहाँ पर भारत में आकर हमें ध्यान धारणा सिखाना और हम सहयोग के माध्यम से अपने जीवन में क्या परिवर्तन ला सकते हैं, ये हमें यहाँ पर बताने आए हैं।
भारत की धरा से सर्वे भवन्तु सुखिना, सर्वे संतु निरामया एवं वसुधैव कुटुंबकम जैसे मंत्र का जब उद्घोष होता है तो सारे विश्व में सनातन संस्कृति का उद्घोष होता है। और भारत ही नहीं अपितु सारे विश्व के अनेक देश सनातन संस्कृति की ओर आकर्षित है। और आज उज्जैन के अंदर सहज योग धारा के जो कार्यक्रम माता जी की इस पुण्य अवसर पर जो यहाँ पर यहाँ के आयोजकों ने किया है, यहाँ विदेश के लोग भी राम धारा, राम भजन का जो भजन प्रस्तुत कर रहे हैं, उससे ऐसा लग रहा है कि सारा विश्व सनातन संस्कृति को स्वीकार करने के लिए अग्रसर है और उस दिशा में आज हमें यहाँ पर देखने को मिला है।
वहीं कार्यक्रम में उपस्थित लोगों को निशुल्क आत्म साक्षात्कार भी दिया गया। प्रस्तुति देने वाले कलाकारों में हंगरी निवासी डेनियल ग्योजो, फ्रांस निवासी मैरी फ्रेंसाइन, रशिया निवासी एना रोजनीजर और यूक्रेन निवासी ओलिना शामिल थे, जहां कलाकारों ने भारतीय देवी देवताओं के भजनों की शास्त्रीय संगीत के साथ प्रस्तुति दी। प्रस्तुति में प्रयोग होने वाले वाद्य यंत्र भी भारतीय थे।
So we use Indian music in Sahaja Yoga meditation because uh, this is our tool for balancing ourselves. So we start to do this music to um, be able to meditate deeply. So we use uh, different songs like uh, Rama, um, Krishna, and Ganesha songs because all these deities are inside us. In every our chakra there are some deity and uh, different positive quality which this deity has. So by singing these uh, bhajans uh, with this music and with the connection uh, through our Kundalini with the whole to the whole providing power, we can enlighten different positive quality within us through this uh, uh, connection to the uh, Indian deities.
Getting to know Sahaja Yoga, and thanks to Sri Mataji Nirmala Devi who developed Sahaja Yoga, we got to know Indian culture and Indian music, classical music, bhajans, kavalis. And uh, it inspired us a lot because we got to know that all Indian music is based on ragas, on like cla- classical music, and we, we feel uh, very good energy flowing wh- when we sing Indian music. And Indian music, all, all of it, what we sing is about, about gods. So our attention automatically goes to gods, goddesses, and this, that is why when we also sing Indian music in Austria, in Europe, in different countries where people don't know Hindi, Marathi or Sanskrit, they still feel this energy flowing and energy that we address the God Almighty, the all-pervading power, and they open their hearts. And actually, although they don't understand abroad of India the language, but they take this music very well. And uh, we travel with concerts worldwide with these bhajans and kavalis.
बता दें कि इस दौरान विदेशी मेहमानों का भारतीय कलाकारों ने भी भरपूर साथ दिया, जहां अक्षय पवार, शेफाली, डॉक्टर प्रियंका, शुभम सोनी, चैतन्य ओसवाल, नन्हे किशन, डॉक्टर विजय मालवीय, आगम गुप्ता और रमेश राव शामिल थे। Bureau report, MP news, Ujjain.